तो क्या दंगे करने वालों को, दंगे करवाने वालों को भारत रत्न दोगे? पुलवामा में शहीद जो हुए उनको दो, संसद में जो शहीद हुए उनको दो, ना कि इनको जो धार्मिक उन्माद फैला रहे हैं। दिल्ली के कई जगहों में बोर्ड लगा ईवीएम की मेहरबानी से, ईवीएम की बेईमानी से 400 पार। इलेक्शन हुए नहीं है, 400 पार है। ये सरकार 2000 का नोट नहीं चला सकी, 2000 का नोट पाँच सौ, सरकार क्या चलाएगी? 2000 का नोट नहीं चला सकी, सरकार क्या चलाएँगे?
लाल कृष्ण आडवाणी को जो भारत रत्न मिलने वाला है उसकी तमाम पोस्ट वगैरह तो आपने पहले ही देख ली होंगी कि उनको भारत रत्न मिलने वाला है, लेकिन इसी चीज को लेके अरुण मलिक जी क्या सोचते हैं, इनकी क्या राय है इस पे, इसी पे बातचीत करते हैं। सर, क्या लग रहा है कि उनको भारत, भारत रत्न अवार्ड जो मिल रहा है, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए?
बिल्कुल नहीं मिलना चाहिए। मैं इसका कड़ा विरोध करता हूँ।
क्यों?
मैं इसलिए विरोध करता हूँ, आपको मैं तथ्य बताता हूँ। भारत रत्न किन को मिलना चाहिए? पुलवामा में अटैक हुआ, उन शहीदों को मिलना चाहिए। पुलवामा में जो शहीद हुए हमारे जवान, उनको मिलना चाहिए। संसद को जिन्होंने बचाया जवानों ने, उनको मिलना चाहिए। संसद के अंदर यही बैठे थे आडवाणी जी, ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर होते थे, तो उस संसद को बचाया जवानों ने, उनको मिलना चाहिए, ना कि इनको मिलना चाहिए। जो देश का राम रथ लेके गए, धार्मिक उन्माद फैलाते हुए, जहाँ जहाँ से वो रथ निकला वहाँ वहाँ से लोग मरते गए, वहाँ वहाँ दंगे हुए। तो क्या दंगे करने वालों को, दंगे करवाने वालों को भारत रत्न दोगे? अरे जिन्होंने देश को बचाया उनको दो। पुलवामा में शहीद जो हुए उनको दो, संसद में जो शहीद हुए उनको दो, ना कि इनको जो धार्मिक उन्माद फैला रहे हैं। युवा बेरोजगार घूम रहा है, युवाओं को हाथ में झंडा मत पकड़ाओ, धार्मिक झंडा मत पकड़ाओ, उनको रोजगार दो। किसी कोई कॉलेज खोलो, स्कूल खोलो, कोई मंत्रालय खोलो।
धार्मिक झंडा भाजपा सरकार नहीं पकड़ा रही है, वो खुद की उनकी इच्छा है तभी वो धार्मिक झंडे लेके चल रहे हैं।
खुद की कोई कोई युवा डिग्री लेके घूम रहे हैं, आप झंडे की बात कर रहे हैं।
हाँ।
युवा हाथ में डिग्री लेके घूम रहे हैं, मंत्रालयों के चक्कर काट रहे हैं, हमें नौकरी दो।
हम्म।
वो ये कह रहे हैं, वो झंडे नहीं मांग रहे, वो नौकरी मांग रहे हैं। आप उनको झंडा बढ़ा रहे हैं।
वो कह रहे हैं पहले राम मंदिर सही से हो जाए, सब कुछ हो जाए, उसके बाद अपने आप नौकरी मिल ही जानी है।
देखिए, मस्जिद इन्होंने गिरा दी, राम मंदिर बन गया, मुद्दा इनका खत्म हो गया, कोई इनके पास अब कुछ रहा ही नहीं, देश लोग इनको चाहते ही नहीं है। आप एक चीज बताइए, देश के प्रधानमंत्री जी संसद में बोल रहे हैं, देश के प्रधानमंत्री जी कि 400 नहीं 370। अब मुझे आप ये बताइए, दिल्ली के कई जगहों में बोर्ड लगा ईवीएम की मेहरबानी से, ईवीएम की बेईमानी से 400 पार। इलेक्शन हुए नहीं है, 400 पार है। अरे आप ज्योतिष हो, प्रधानमंत्री जी वहां बोल रहे हैं 370। अब आप बताओ, आप 400 पार कह रहे हैं 370, ना आपकी 370 आने वाली है ना आपकी 400 आने वाली है। आप घर बैठेंगे।
जनता ने इतना विश्वास जताया है उनपे कि वो ला के रहेंगे, 370 कहें या 400 पार कहें।
ईवीएम की मेहरबानी से जनता नहीं ला रही मैडम उनको, जनता इनको घर बिठाएगी चौबीस में। राहुल गांधी को लाएँगे, प्रधानमंत्री राहुल गांधी जी को बनाएँगे, इंडिया गठबंधन आएगा।
हम्म।
लोग चाहते हैं जब बर्बाद कर दिए साढ़े नौ साल में। ये कह रहे महँगाई की बात कर रहे हैं। महँगाई किनके, आप शासन किसका है? किनका शासन है? इन्हीं का शासन है ना। पाँच सौ रुपये किलो लहसुन मिल रहा है वित्त मंत्री जी, पाँच सौ रुपये किलो टमाटर मिल रहे हैं, तीन सौ रुपये किलो हो गया फिर। और प्याज हैं, आलू, सब्ज़ी, दालें।
अरे वो कह रहे हैं कि राम मंदिर बन गया है, थोड़ा सा ये भी सह लेगी जनता।
क्यों सह लेगी जनता? और लोग
उन्हीं के लिए तो बनाया गया है, जनता के लिए।
पूरे देश में मंदिर नहीं और पूरे देश में मंदिर है। क्या ये सिखाएँगे या ये कहेंगे राम मंदिर जाओ, हमारी मर्ज़ी जहाँ जाए। मैं गुरुद्वारा साहब भी जाऊंगा, मस्जिद भी जाऊंगा, चर्च भी जाऊंगा, जैनियों के मंदिर में जाऊँ, क्योंकि मैं धर्म निरपेक्ष में सेकुलर आदमी हूँ। मैं सब जगह जाऊंगा, देश हमारा है, सबका देश है।
इतने सालों बाद राम अपने घर आए हैं, उनको टेंट से पक्का मकान दे दिया है, तो लोग तो खुशी होंगे ना।
पता नहीं आप क्या बात कर रही हैं, मेरा तो गुस्सा आ रहा है आप पे।
हम्म।
वो लाए राम को, ये लाएँगे राम को।
हम्म।
कितनी उम्र है प्रधानमंत्री जी की और कितने सौ साल पुराने भगवान राम की चलती आ रही है। ये लाएँगे भगवान राम को, ये घर देंगे। अरे गरीबों को तो
जब उन्होंने ऐसा बोला तो लोगों तो आपत्ति नहीं हुई, आपको क्यों आपत्ति हो रही है?
लोग पूरे देश को आपत्ति है, मुझे आपत्ति है, लोगों की बात छोड़ो, मुझे आपत्ति है। किसको घर दिया है? घर तोड़े जा रहे हैं, गरीबों के घर तोड़े जा रहे हैं। आपको पता है ना, इन्हीं की सरकार के लोग हैं, आप कह रहे हो घर दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश में घर बुलडोजर से तोड़े जा रहे हैं, नहू में तोड़े, सब जगह इनके घर तोड़े जा रहे हैं, आप कह रहे घर दे जा रहे हैं।
हम्म।
घर इंदिरा जी ने दिए थे, घर पक्के मकान कल्याणपुरी, त्रिलोकपुरी इंदिरा जी ने दिए थे लोगों को। इंदिरा जी ने लोगों के लिए कॉलेज खोले थे। आप जाइए कॉलेज में, आप लोग वहाँ पढ़िए, पढ़ाई करें। इंदिरा जी ने कॉलेज खोले थे, स्कूल खोले थे। ये स्कूलों को बंद कर रहे हैं, कॉलेजों को बंद पर कर रहे हैं, ये है इनका है।
चाहे आप कितना भी कुछ कह रहे हैं, लेकिन जनता उनके साथ है। उन्होंने बोला कि उस दिन दिवाली मनाई जाएगी तो उस दिन दिवाली मनाई गई।
कोई जनता उनके साथ नहीं, कोई ज... अच्छा दिवाली, ये मतलब इनकी क्या है? दिवाली को अब लोग दिवाली नहीं मनाएँगे? इनके कहने पे दिवाली मनाएँगे, दिवाली पे लोग दिवाली नहीं मनाएँगे। इस देश में सारे त्योहार मनाते हैं लोग, ईद भी मनाते हैं, दिवाली भी मनाते हैं, आपका क्रिसमस भी मनाते हैं, सारे धर्म है।
लेकिन वो दिन इतिहास में याद रहने वाला है ना।
अरे काला इतिहास रहेगा, वो दिन काले इतिहास में लिखा जाएगा, काले अक्षरों में लिखा जाएगा। क्या बात कर रही हैं आप?
हम्म।
जिन्होंने मंदिर के लिए संघर्ष किया उनको तो बुलाया नहीं है, और ये बन गए अपना अकेले जी मैं ही हूँ, मैं ही हूँ।
हम्म। हम्म।
राहुल जी भी गए मंदिर, क्यों रोका? क्योंकि डर गए कि राहुल जी मंदिर जाएँगे, जो मेरे पे कैमरे हैं, मेरा फोकस नहीं होगा। तो कैमरे वालों को भी बोल दिया था कि आप कैमरा बंद मत करना, आप कैमरा चलाते रहो, मेरा चेहरा दिखाते रहो, मेरी पूजा दिखाते रहो, आपका कैमरा बंद होगा तो आपकी तनख्वाह बंद हो जाएगी। समझ गए?
डर गए होते तो यूँ ही नहीं बोलते छप्पन इंच का सीना है।
छप्पन इंच का सीना कहाँ हो गया इनका? इस देश में किसी का नहीं। एक ना आप लोगों ने चार पाँच बातें ना, ये मेरे ख्याल लिखी हुई है आपके मस्तिष्क में ना, ये ऐसा भर दिया है, जहर भरा हुआ है ये चार बातों का।
हाँ।
डंका बज रहा है, विश्व गुरु हैं हैं, ये हैं, जीत के आएँगे आएँगे।
हाँ। तो जो है वो बोला जाएगा ना।
नहीं नहीं, क्यों बोला? क्या है वो? चौबीस में आएँगे, नहीं आएँगे। राहुल जी आएँगे, बोलिए आप।
हाँ।
ये कैसे आएँगे? चुनाव हुए, आ जाएँगे।
हाँ।
देश के 140 करोड़ जनता को घर बिठाएगी।
हम्म।
जैसे खड़गे जी ने कहा था ना कि मोदी जी अपने घर पे तिरंगा फहराएँगे, लाल किले पे नहीं फहराएँगे, लाल किले पे राहुल गांधी ही फहराएँगे पंद्रह अगस्त 2024 को।
हम्म। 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 आप उस पे भी आपत्ति जता रहे हैं कि जो भारत रत्न मिल रहा है आडवाणी को, अगर मिल गया फिर क्या करेंगे?
देखिए ऐसा है, मैं देखिए एक महिला है, हमारी अच्छी देश की नेता भी रही वो, श्रीमती सुषमा स्वराज स्वर्गीय में। उन्होंने कहा था, जब सरकार बन रही थी CONGRESS की, तो श्रीमती सुषमा स्वराज जी ने कहा था राष्ट्रपति जी के पास जाके कि अगर श्रीमती सोनिया गांधी जी को प्रधानमंत्री बनाओगे तो मैं गंजी हो जाऊँगी।
जी।
लेकिन ये सोनिया जी थी, बड़ी दरिया दिल, त्याग की मूर्ति, देवी, त्याग की देवी श्रीमती सोनिया गांधी जी।
हम्म। जी।
भूतपूर्व देश में शहीद हुए राजीव जी की धर्म पत्नी सोनिया जी ने त्याग करा, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी बने तो वो गंजी नहीं हुई।
हम्म।
लेकिन अगर लाल किशन ऑन कैमरा कह रहा हूँ, ऑन कैमरा न आपके ऑन कैमरा पे अगर लाल किशन आडवाणी जी को दिया गया तो मैं गंजा हो जाऊँगा।
जी।
अपने जो बाल हैं वो लिफाफे में बंद करके स्पीच पोस्ट करके महामहिम राष्ट्रपति जी को भेज दूँगा कि इससे बेशर्मी वाली बात, इस देश में शर्म वाली बात कोई नहीं होगी।
हाँ। हम्म।
वही देश के डिप्टी प्रधानमंत्री को जिन्होंने बचाया उनको दो भारत रत्न, जिन्होंने संसद बचाई उनको दो भारत रत्न, जिन्होंने पुलवामा में देश को बचाया उनको दो भारत रत्न, उन शहीदों को दो। उनकी मैं लिस्ट भी जारी करूँगा।
हम्म।
पुलवामा में जो अटैक मेरे पास है आपको दूँगा, ये करूँगा।
जी।
और मैं ये सच कह रहा हूँ, मैं उनकी तरह झूठ नहीं बोल रहा, प्रधानमंत्री जी की तरह कि 400 पार पर संसद में बोल रहे हैं 300 पार, 30 सीटें अभी कम कर दी और <laughs> 24 में आने वाले नहीं है।
हम्म। जी।
तो कह रहे हैं ना वो ख्वाब देख रहे हैं, तो ख्वाब देखना बंद है, जितना कर लेंगे हम।
फिर भी आत्मविश्वास से बोल रहे हैं कि 400 नहीं तो 370 तो आ ही जाएँगे।
आत्म मैं आत्म मैं आत्मविश्वास से बोल रहा हूँ, CONGRESS पार्टी की सरकार बनेगी।
हाँ।
मेरा आत्मविश्वास है INDIA गठबंधन जीतेगा।
हाँ।
खड़गे साहब जिंदाबाद, अखिलेश जिंदाबाद, तेजस्वी जिंदाबाद, लालू गांधी जिंदाबाद, सारे।
लेकिन फिर आप लोग कह रहे हैं कि अगर ईवीएम से चुनाव होंगे तो सरकार भाजपा की ही बननी है।
ईवीएम से हम चाहते नहीं चुनाव हो।
हाँ।
ईवीएम
लेकिन चुनाव आयोग सुन कहाँ रहा है?
वो बेईमान है ना, डरा हुआ है। जैसे आपने देखा ना अभी, देखा आपने चंडीगढ़ में कितनी बेईमानी हुई पूरे ऑन कैमरा।
हम्म।
हमारे जो सुप्रीम को चीफ जस्टिस, उनको कहना पड़ा, अरे शर्म करो, शर्म करो, सरेआम लोकतंत्र की हत्या, लोकतंत्र की हत्या ये कर रहे हैं, हत्यारे हैं ये लोग।
हाँ। तो आप खुद देखिए ना कि बैलेट पेपर में भी धांधली हो सकती है।
लोकतंत्र के भी, लोगों के भी जो आपका आने वाले जो मुद्दे हैं ना, आपको देख लेना, जो महिलाओं पे अत्याचार मुद्दा होगा, महँगाई मुद्दा होगा, युवा बेरोजगार ये मुद्दा होगा, धार्मिक उन्माद फैलाया जा रहा है ये मुद्दा होगा, अन्याय के खिलाफ न्याय, जैसे राहुल गांधी जी न्याय यात्रा कर रहे हैं, लोगों को न्याय देंगे हम, ये साफ है, साफ।
हाँ। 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 हम्म। आप ये भी तो देखिए ना कि वहां पे चुनाव हुए बैलेट पेपर से, उसमें धांधली निकली गई। अगर पूरे भारत में चुनाव करा दिए जाए तो कितना धांधली होगी उसमें भी तो है ना।
ये देश के लोगों ने देख लिया, 140 करोड़ लोगों ने, धांधली नहीं होने देगी।
हाँ।
अब जनता जागरूक हो चुकी है, जनता फेंक देगी इनको।
हम्म। वो कह रहे हैं कि जितनी जनसंख्या उतना पैसा खर्च करना पड़ेगा बैलेट पेपर पे।
जनता ऐसा वो सारा इनका नोटबंदी का पैसा इनके पास है, है ना, राफेल घोटाले का पैसा इनके पास है।
हम्म।
आप मुझे एक बताओ, ये सरकार 2000 का नोट नहीं चला सकी, 2000 का नोट पाँच सौ, सरकार क्या चलाएगी?
हम्म।
2000 का नोट नहीं चला सकी, सरकार क्या चलाएंगे?
हम्म।
कहाँ चलाएंगे? देश को बर्बाद कर दिया, सिर्फ ये बर्बादी को ले जा सकते हैं, कहीं नहीं और का, सिर्फ बर्बादी की ओर।
हम्म।
आज देश लोग रो रहे हैं महंगाई से, हर घर में महंगाई है, हर ऐसा कोई घर नहीं जो महंगाई से परेशान ना हो, चाहे झुग्गी झोंपड़ी में रहने वाला हो, मजदूर हो, पढ़ा लिखा इंसान हो, चाहे कोई भी महिला हो, अमीर हो, गरीब, सब महंगाई से परेशान है।
हम्म।
और ये महंगाई मुद्दा बहुत बड़ा होगा।
जी।
बेरोजगार युवकों का जो, जो युवा है, युवा वो इतने गुस्से में हैं, इतने गुस्से में, वो कहते हैं चौबीस आने दो। मेरी कई युवाओं से बात हुई, अरुण जी चौबीस आने दो, हम इतना बल दिखा देंगे, ये साफ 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 होंगे। INDIA गठबंधन, राहुल गांधी खड़गे साहब, INDIA गठबंधन जिंदाबाद।
तो जाहिर तौर पर देखा जा सकता है कि 2024 से पहले जनता में कितना आक्रोश देखने को मिल रहा है कि वो साफ कर देगी भाजपा सरकार को कि तमाम चीज़ें आपने देख ही ली होंगी कि महंगाई ले लो, महिलाओं का मुद्दा ले लो, और भी चीज़ें देखने को मिल जाएगी, ईवीएम का ही मुद्दा ले लो, क्योंकि ये सब चीज़ें आपको देखने को मिल ही जाएंगी। उसके बाद जो अरुण मलिक जी, उन्होंने भी कह दिया है कि 24 में भाजपा का सफाया होना तय है और आएंगे तो राहुल गांधी ही आएंगे। इसमें आपकी क्या राय है कि बेहद ही 2024 लोकसभा चुनाव नज़दीक है, इसमें आपकी क्या राय, किसकी सरकार बनेगी, किसकी सरकार गिरेगी? कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।